Welcome to Vehicle India channel. दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए बेहद ही खास हो सकता है, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर fronx का Sigma मॉडल आके आपके सामने खड़ी है और आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं Sigma मॉडल को, जो कि इसके ऊपर आता है डेल्टा, उससे ऊपर आता है डेल्टा प्लस, उससे ऊपर आता है जेटा और उससे ऊपर आता है अल्फा। यानी कि जो अल्फा मॉडल रहने वाला है वो टॉप मॉडल है। अभी तक तो आपको इसके बारे में हर एक नॉलेज के बारे में, हर एक फीचर्स के बारे में पता चल गया होगा, लेकिन इसके अंदर बहुत बड़ा खुलासा होने वाला है। तो सबसे पहले फ्रंट में देख लेते हैं, तो इसके मैट के ग्रिल के साथ इस गाड़ी को डेकोर किया गया है। सामने आपको मोटी ब्लैक पट्टी देखने को मिलेगी जो कि क्रोम है यहाँ पे, और उसके ऊपर सुजुकी की बड़ी सी लोगो देखने को मिल जाएगी। फ्रंट के फेसिया में आपको हेडलैम्प्स दिया जाता है, वो एलईडी होगा और ऊपर आपको डीआरएल्स की ऑप्शन नहीं देखने को मिलती है। हालांकि स्पेस दिया गया है, आप आफ्टर मार्केट या एक्सेसरीज पार्ट को लगवा सकते हैं। बेस मॉडल के अंदर आपको व्हील कवर ऑफर किया जाता है और गुडईयर की टायर दी जाती है, जिसके साथ आपको 195 60 की टायर और आर 16 इंच के करीब आपको इसमें व्हील कवर ऑफर किया जाता है। तो कुछ इस तरीके से साइड का फेसिया देख सकते हैं। इसमें आपको डोर जो हैंडल है उसको ब्लैक के साथ ही रखा गया है। इसके O R V M turn indicator नहीं दिया जाता है इस गाड़ी के अंदर। नीचे देखोगे तो ब्लैक पट्टी को डेकोर किया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे गुडईयर की टायर दी जाती है। यहाँ पे टायर सेक्शन आपको दिखा दूँ तो ये देखिए भाई, यहाँ पे 95 की टायर यानी 195 की टायर, 60 की फायर और आर 16 इंच के करीब आपको व्हील कवर दिया जाता है। ये वाला लुक देखोगे, पीछे का लुक ये काफ़ी शानदार लगता है। पीछे आपको काफ़ी अच्छा खासा लुक दिया गया है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ब्लैक पियानो का फिनिश देखने को मिलेगा, लेकिन डोर के नीचे जो ब्लैक पट्टी दी गई है छोटी सी, वो आपको मैट फिनिशिंग के ही देखने को मिलेगा। पीछे आपको शार्क फिन एंटीना दिया जाता है। नीचे आप देखोगे उससे पहले तो स्पॉयलर्स में ब्रेक लाइट दी जाती है। उससे नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको सुजुकी की बड़ी सी लोगो, उससे नीचे जाओगे तो यहाँ पे आपको बड़ा सा टेल लैम्प्स देखने को मिल जाएगा, जो कि एक टेल लैम्प्स दूसरे टेल लैम्प से कनेक्ट करती है। और ये वाला फेस है ना जो काफ़ी शानदार लगता है। यहाँ grand vitara का फेस देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे देख सकते हैं पीछे आपको वाइफर नहीं दिया जाता है बेस मॉडल के अंदर। अगर इस, आप इसके इंटीरियर में चलोगे तो यहाँ पे आपको ड्राइवर साइड डोर में आपको सारे कंट्रोल दिए जाते हैं, लेकिन इसमें आपको ओ आर वी एम के जो कंट्रोल होते हैं, यानी कि जो आप एडजस्ट करोगे ओ आर वी एम को, वो वाला बटन आपको देखने को नहीं मिलता। हालांकि स्पेस दिया गया है, आप आफ्टर मार्केट या एक्सेसरीज पार्ट को लगवा सकते हैं। यहाँ पे स्पीकर का स्पेस दिया गया है, लेकिन स्पीकर नहीं दिया जाता है। यहाँ पे सुजुकी की बड़ी सी लोगों के साथ स्टीयरिंग को रखा गया, लेकिन स्टीयरिंग के साथ आपको किसी तरीके का कोई भी फीचर्स देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपकी गाड़ी कितनी स्पीड है और कितना फ्यूल है आपकी गाड़ी में, सारा यहाँ पे आपको मिलता रहेगा जानकारी। और यहाँ पे देख सकते हैं इसमें आपको टच स्क्रीन डिस्प्ले नहीं दिया जाता है, जिससे ये गाड़ी बेस मॉडल का पहचान कराती है। यहाँ पे देखोगे तो किसी तरह का कोई मिरर नहीं दिया जाता, ऊपर लाइट भी नहीं दी जाती है। इस गाड़ी के अंदर आपको एक ही लाइट दी जाएगी जो कि पीछे की तरफ है।
और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ यहाँ पे हल्की क्वालिटी रखी गई है। और यहाँ पे देखोगे तो एसी वेंट का ऑप्शन दिया गया है नीचे। वेंट के बीच में आपको पार्किंग जो बटन है वो भी दिया गया है। नीचे जाओगे तो यहाँ पे एसी के कंट्रोल दिए जाते हैं, जिससे आप अपने एसी के टेम्परेचर को बढ़ा बढ़ा सकते हैं और घटा सकते हैं। यहाँ पे आपको यूएसबी चार्जिंग का ऑप्शन नहीं दिया जाता। बाकी फ़ोन वगैरह रखने का आप यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस दिया गया है। गेयर नॉक को देखोगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ब्लैक के साथ रखा गया है। यहाँ पे आपको मिल जाता है हैंड ब्रेक और पीछे आपको किसी तरीके का आर्मरेस्ट नहीं दिया जाता है। बड़ी हल्की क्वालिटी का इसके सीट के फैब्रिक को रखा गया है। बाकी गाड़ी को डुअल टोन रखा गया है, ऑल मॉडल को गाड़ी को डुअल टोन रखा गया है। लेकिन ये वाला जो फेस है ना, ये आपको टॉप मॉडल में भी देखने को मिलेगा और बेस मॉडल के अंदर भी देखने को मिलेगा, जिससे ये गाड़ी काफ़ी खूबसूरत लगती है। ये वाला जो है ना टच, ये काफ़ी प्रीमियम है ये गाड़ी। लेकिन एक बात आपने नोटिस की होगी कि जो टॉप मॉडल है ना उसके अंदर आपको लेदर टच दिया जाता है, लेकिन इसके अंदर जो डुअल टोन कलर दिया गया है वो आपको प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। जैसे कि ये डुअल टोन कलर है वो आपको प्लास्टिक का दिया गया है, कुछ इस तरीके से देख रहे हैं। यहाँ पे को ड्राइवर के साइड में आके बैठे हैं तो यहाँ पे आपको एक विंडो का बटन दिया जाता है। नीचे आपको बोतल वगैरह रखने का स्पेस दिया गया है। यहाँ पे आप स्पीकर लगवा सकते हैं आफ्टर मार्केट। और यहाँ पे ग्लव बॉक्स के अंदर आपको थोड़ा बहुत स्पेस देखने को ज़्यादा देखने को मिल जाता है। बाकी वही वाला लुक आने वाला है। और ये है कुछ इसका इंटीरियर, इसके अंदर भी बैठ के काफ़ी अच्छा खासा फील होता है। और ये गाड़ी काफ़ी बेहतरीन है और वैल्यू ऑफ मनी है। ये सबसे बेस्ट मॉडल है। इसको खरीद के आप अपने तरीके से डेकोर कर सकते हैं, यानी आप अपने तरीके से इसमें टच स्क्रीन डिस्प्ले लगवा सकते हैं एंड अपने तरीके से आप इसमें जो साउंड सिस्टम होता है वो लगवा सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी खासी बात है। जिनको गाड़ी खरीद के अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन करवाना होता है तो वो बेस मॉडल ही खरीदना पसंद करते हैं। और ये वैल्यू ऑफ मनी है, अगर आप इसमें दो लाख रुपए लगाते हैं तो ये पूरी पूरी तरीके से ये टॉप मॉडल बन जाएगी। हालांकि आप इसके पीछे रो में यहाँ पे देखते हैं स्पेस के मामले में, तो ये गाड़ी देख सकते हैं कुछ स्पेस के मामले में इस तरीके से रखी गई है। इसके अंदर अगर बैठे तो थाई स्पेस काफ़ी अच्छा खासा दिया गया है, हेडरूम काफ़ी अच्छा सा खासा दिया गया, लेग रूम भी आप, आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। यानी कि इस गाड़ी के अंदर आपको अच्छा खासा स्पेस दिया गया है। पीछे आपको एक लाइट दी जाती है, कुछ इस तरीके से हेलोजन लाइट दिया गया है। लेकिन आपने एक बात नोटिस की होगी कि इस गाड़ी के अंदर कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो टॉप मॉडल में देखने को मिलता है। जैसे कि इसके देख रहे हैं शार्क फिन एंटीना दिया जाता है और काफ़ी कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो टॉप मॉडल में दिया जाता है। लेकिन मारुति सुजुकी ने कस्टमर को अपनी ओर अट्रैक्ट करने के लिए इसके अंदर ऐसे ऐसे फीचर्स दिए ना जो कि बेस मॉडल खरीद के भी लोग पछताने वाले नहीं हैं। लेकिन ये वहीं इसके बूट स्पेस की बात करूं तो इसमें आपको 308 लीटर का बूट स्पेस दिया जाता है, जहां बलेनो के अंदर आपको 310 लीटर का बूट स्पेस दिया जाता है। लेकिन ये गाड़ी थोड़ी सी बड़ी भी है और इसके अंदर स्पेस भी काफ़ी अच्छा खासा रखा गया है, तो 10 लीटर के करीब ये बूट स्पेस कम है बलेनो के मामले में। और यहाँ पे देखोगे तो grand vitara खड़ी है, उससे पीछे देखोगे तो यहाँ पे बलेनो भी खड़ी है। तो ये वाला लुक काफ़ी शानदार लगा। तो बाकी आपको ये गाड़ी कैसी लगती है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल Vehicle India पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना, ताकि मैं आपके लिए ऐसी कारों की वीडियो लाता रहता हूँ, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूँ। दोस्तों नेक्स्ट कौन सी कार की वीडियो चाहिए हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और वीडियो पसंद आए तो अपनी तरफ से लाइक भी जरूर करना। अपना कीमती समय देने के लिए thank you so much, धन्यवाद।
मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना और आप कौन सी गाड़ी की प्लानिंग कर रहे हैं ये भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, ताकि क्या पता आप मेरे शहर से हो तो मैं आपसे मिलने आ सकूँ और आपकी गाड़ी के हर एक अपडेट को इस चैनल पे मैं पोस्ट कर सकूँ, यानी कि आपकी गाड़ी को कवर करूँ, आपकी गाड़ी की वीडियो बनाऊँ, डिलीवरी प्रोसेस बनाऊँ, तो सारे इस वीडियो के अंदर कवर करूँगा और इस चैनल के माध्यम से आप सभी को दिखाऊंगा। तो वीडियो देखने के लिए thank you so much, धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।